तो साथियों आज मैं आपको जापान से जुड़िये का साधरन कहानी सुनाने जा रहा हूँ और साथियों जापान एक ऐसा देश है जो भुकंब की कगार पर हर छण खड़ा होता है उसके बावजूद तरक्की के शिखर पर भी हर छण खड़ा होता है जिसने कुछ नहीं होते वे भी सब कुछ खड़ा किया वो देश है जापान तो साथियों जापानियों को मचली फिश खाने का बहुत शौक था और वो नौकाओं में निकलते डेली खूप सारी मचलीया पकडते वापिस लाते और पूरे जापान में मचलीया खाई जाती धिरे धिरे समुद्र के किनारे पर मचलीया कम होने लगी जापानी और आगे तक जाने लगे पानी में फिर मचलिया पकड़ पकड़ के लाने लगे फिर वहां तक भी मचलिया कम हो गई वो और आगे जाने लगे उन्होंने नौकाओं की साइज बड़ी कर ली और बड़ी कर ली और बड़ी कर ली अब वो लंबी दूरी तक जाने लगे लेकिन धिरे धिरे वहाँ भी मचलिया खतम होने लगी और बहुत दूर से जो मचली पकड़ पकड़ के लाते थे आते आते तक उनका स्वाद खराब हो जाता था और उनके जो ग्राहक थे वो उन मचलियों को लाइक नहीं करते थे तो जापाणियों ने बड़ा A.R.N.D. किया बड़ा दिमाग लगा के मशक्कत करके एक आइडिया निकाला और उनोंने अपनी नौकाओं में बड़े बड़े फ्रीजर लगवा दिया अब वो मचली पकड़ते और उनको फ्रीजर समें भर देते और फ्रीजर में मचली लेकर आ जाते कुछ दिन तक तो ठीक चला लेकिन बिजनेस वापीज डाउन हो गया क्योंकि कस्टमर्स को फ्रीज में रखी गई इतने इतने घंटों तक की मचलिया टेस्ट में अच्छे नहीं लगती थी जा पानी फिर परिशान फिर उन्होंने रिसर्च की फिर आरेंडी मशक्कत सब कुछ किया अपकी बार उनको आइडिया आया क्यों न मचली घर बना दे और उसमें समुद्र जैसा ही पानी रखें और मचलिया उसी में रखें तो मचलिया बिलकु ताजी हालत में आएगी और उन्होंने बड़ी-बड़ी नौकाओं में बड़े-बड़े मचली घर लगवा दिये और उसी समुद्री पानी में मचलियों को रखने लगे लेकिन साथियों इससे थोड़ा सा तो सुधार हुआ लेकिन फिर भी बहुत सारी मचलिया निढाल मुर्दा और बेजान पड़ी रहती थी एक समय ऐसा आया जपानी मचली उद्योक पर संकट के बादल चा गया लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं हा रही जैसे पहले दो बार चुनौतियों का मुकाबला किया वैसे ही इस बार उन्होंने फिर से इस चुनौति का एक हल निगाला सातियों इस कहानी का अंत आपको बताऊं उसके पहले मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कितनी बार आपको ऐसा लगा मेरे जीवन में ये चुनौति नहीं होती तो अच्छा होता मेरे जीवन में संयुक्त परिवार नहीं होता एकल होता तो अच्छा होता मेरे एक भाई की जगा दो भाई और होते तो अच्छा होता मेरा कोई भाई ना होता तो अच्छा होता मुझे अच्छा स्टाफ मिलता तो अच्छा होता मुझे अच्छी wife मिलते तो अच्छा होता मुझे अच्छा husband मिलता तो अच्छा होता मेरी height ज़्यादा होती मेरी भाशा ज़्यादी is that जाने क्या-क्या चुनौती आपने सोची लेकिन एक बार इस कहानी का अंतिम हिस्सा सुन लीजिए जितने भी लोग चुनौतीों से भागते हैं एक बार इस कहानी का अंतिम हिस्सा चुन लीजिए जब मचली घर लगवाने के बाद भी मचलिया बेजान और मुर्दा आने लगी तो एक दिन उन लोगोंने रिसर्च करके दिमाग लगाया और दिमाग लगाने से उनको ये पता चला कि समुद्र में मचलियां लगातार अपनी जान बचाने के लिए धर दर से भागती रहती है बड़ी मचली छोटी मचली को खाती है छोटी मचली जान बचाती है और इस आपा धापी में इस भागम भाग में उनके शरीर के अंदर ताज़ी, फ्रेशनेस, हर्मोनल बेलेंस बना रहता है और उस दिन जपानी उद्योग ने करांतिकारी निरने लिया उन्होंने मचली घर तो रखे लेकिन अब उत मचली घरों में बड़ी मचलिया और शार्क डालना शुरू कर दिया और इन शार्क और बड़ी मचलियों से बचने के लिए छोटी मचलिया इधर से उदर, इधर से उदर, इधर से उदर भागती और वो किनारे तक अब ताजी हालत में आने लगी और उसके बाद ये संकट समाप्त हो गया साथियो, चुनोतियां जीवन में आएंगी बिना चुनोति के जीवन की कलपना यदि करोगे तो उन बेजान मचलियों जैसे निढाल हो जाओगे बिना चुनोति के जीवन की कलपना करोगे तो जीवन में कोई रस नहीं बचेगा बीना competition के व्यापार की कल्पना करोगे तो वो व्यापार पुरा का पुरा छेत्र समापत हो जाएगा बीना competition के बीना चुनावती के जीवन मुर्दा है याद रखिए प्रतीस परदा हमको बहतर बनाती है चुनावतियां हमको जिन्दा रखती है इसलिए साथियो जिस तरीके से उन शार्क्स की वज़ा से उन बड़ी मचलियों की वज़ा से वो छोटी मचलिया जिन्दा थी उसी वज़ा से competition की वज़ा से और चुनावती की वज़ा से आप जिन्दा है इसलिए चुनावतियों का स्वागत कजिए चुनावतियों को गले लगाईए चुनोतियों से हारिये मत चुनोतियों से घबराईये मत उल्टा में चुनोतियों के बीच जाकर बैठिये एक बर फिर मैं अपना पुराना और फेवरेट डायलग यह दोराना चाहता हूँ जिस पर आप पहले भी मिलियंस ओफ लाइक्स दे चुके हैं कि हर हवाई जाज यदि जमीन पे रहे और पानी में जाकर मैं डूब सकता हूँ यह सोच के पानी का जाज किनारे पे रहे तो दोनों की कोई जतनी है यदि आप चुनोतियों के डर से घर पर बैठे हैं यदि आप चुनोतियों के डर से निरणे नहीं ले रहे हैं यदि आप चुनोतिय तो जीवन है चुनोतियों का स्वागत करिए और एक कहवत याद रखना जिसकी जितनी जादा परिक्षा लिजाती है उसको उतना जादा वर्दान मिलता है उपर वाला उसी की परिक्षा लेता है जिसको वो कुछ देना चाहता है शुक्रिया धन्यवाद